यूपी में पिछले कुछ सालों से आए दिन एनकाउंटर की गूंज सुनाई देती है। दर्जनों कुख्यात अपराधियों को मुठभेड़ में पुलिस ने मार गिराया है। लेकिन क्या आप जानते हैं, ये कुख्यात अपराधी इस समय पैर में गोली लगने से ज्यादा गैंगस्टर एक्ट से थरथरा रहे हैं। इस एक्ट का नाम सुनते ही उनकी रूह फना हो जाती है। दरअसल यूपी में यही एक मुकदमा है जिससे कुख्यातों के बंगलों, घर, कोठी, दुकान और अवैध संपत्तियों पर बुलडोजर दौड़ रहा है। इसी गैंगस्टर एक्ट की कार्रवाई ने यूपी के कुख्यातों की कमर तोड़ दी है। आपको बता दें, पिछले तीन महीनों में प्रदेश में सबसे ज्यादा कार्रवाई मेरठ जोन में की गई है। मेरठ जोन में इसी साल मार्च 2022 से लेकर 31 मई 2022 तक दो अरब बत्तीस करोड़ पचास लाख रुपए की संपत्ति पुलिस ने जब्त की है। वहीं पूरे प्रदेश में छह अरब बासठ करोड़ रुपए की संपत्ति को जब्त किया गया है। आइए आपको बताते हैं आखिर क्या है गैंगस्टर एक्ट और क्यों इसके नाम से ही कांपते हैं बड़े-बड़े कुख्यात अपराधी। पुलिस सूत्रों के मुताबिक पिछले एक साल में पूरे प्रदेश में सबसे ज्यादा गैंगस्टर एक्ट के तहत ही गुंडे और माफियाओं पर कार्रवाई की गई है। अकेले मेरठ के कुख्यात बाजार सोतीगंज में चोरी और लूट के वाहन काटने वाले कबाड़ियों से ही 106 करोड़ रुपए की संपत्ति पुलिस जब्त कर चुकी है। दरअसल गैंगस्टर एक्ट का मुकदमा थाना प्रभारी या इंस्पेक्टर द्वारा ही दर्ज कराया जाता है। गैंग बनाकर जब अपराधी संगीन अपराधों जैसे चोरी, लूट, हत्या, डकैती, रंगदारी, अपहरण और गैंग रेप की घटना को अंजाम देते हैं तो ऐसे मामलों में गैंगस्टर एक्ट के तहत मुकदमा दर्ज किया जाता है। खास बात यह है कि इस मुकदमे में जितने भी अपराधी शामिल हैं उन सभी पर यह लगाया जा सकता है। इन अपराधियों पर जो मुकदमे दर्ज होते हैं उस मुकदमे में जब विवेचक कोर्ट में आरोप पत्र यानी चार्जशीट दाखिल कर देता है तो गैंगस्टर दो बटे तीन की कार्रवाई की जाती है और इसके लिए एसएसपी और डीएम की इजाजत जरूरी होती है। जिस थाने में थाना प्रभारी किसी अपराधी पर गैंगस्टर का केस दर्ज कराते हैं तो उस गैंगस्टर के मामले की जांच दूसरे थाने के इंस्पेक्टर को दी जाती है। दूसरे थाने का इंस्पेक्टर जांच के दौरान कुख्यातों का आपराधिक रिकॉर्ड और अवैध संपत्ति को खंगालता है। वो ये देखता है कि इस अपराधी ने कितने समय से अपराध में शामिल है और अपराध से कितनी संपत्ति बनाई है। ये सारी जानकारियां हासिल करने के बाद मजिस्ट्रेट के आदेश पर गैंगस्टर एक्ट में धारा चौदह बटे एक के अनुसार अवैध संपत्ति को कुर्क करने, जब्त करने और सरकार से अटैच करने का उसे अधिकार मिल जाता है। पूरे प्रदेश में कुख्यातों की जिन संपत्तियों पर बुलडोजर चलाए जा रहे हैं उन सभी पर इसी धारा में पुलिस कार्रवाई कर रही है। पिछले सिर्फ तीन महीने में ही शासन ने 50 और पुलिस मुख्यालय ने 12 माफियाओं को चिन्हित किया है। तीन महीने में पूरे यूपी में सात सौ नब्बे बदमाशों पर गैंगस्टर एक्ट की कार्रवाई की गई है। पुलिस अधिकारियों के मुताबिक गैंगस्टर एक्ट के ज़रिए ही संगठित अपराध को तोड़ने में बड़ी कामयाबी हासिल हुई है। यही वजह है पूरे देश में चोरी की गाड़ी को काटने और उसके पार्ट्स को बेचने के लिए कुख्यात मेरठ में सोतीगंज को अब पुलिस ने वाहन कबाड़ी और भू माफियाओं से मुक्त करा दिया है। इस एक्ट के तहत अपराधी को 10 साल तक की सजा दी जा सकती है। एक्ट की धारा चौदह बटे एक में अवैध रूप से अर्जित संपत्ति सरकार से अटैच करने और गिराए जाने का भी अधिकार देती है। मुकदमे का मकसद अपराधी को लंबे समय जेल में बंद रखना होता है। यही नहीं, गिरफ्तारी के दो साल बाद तक इसमें आरोप पत्र दाखिल किया जा सकता है।